हेलो एवरीवन, कैसे हो गाइस आप सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel study with Deepa Saini में। जैसा कि आप जानते हो और मैक्सिमम बच्चों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच ही गई है कि हमारे अब HPSC यानी Haryana public service commission, Haryana public service commission की ओर से आपकी वही वैकेंसी आई है पीजीटी लेवल की, डिफरेंट सब्जेक्ट्स की, अलग अलग सब्जेक्ट्स की बहुत सारी वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन आपका कल ही आया है और जैसा कि हम आप सबको पता है कि मैं आपको कराती हूँ Geography, तो अब की बार भाई आपकी Geography की भी काफ़ी अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिली है। मेवात कैडर पे भी मिली है और रेस्ट ऑफ हरियाणा में भी मिली है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ जो भी आपकी वैकेंसी है उनके बारे में, और उसके अलावा जो Syllabus होगा वो क्या रहेगा, किस तरीके से एग्ज़ाम होगा, पेपर होगा, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले आपका जो फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे वो कब होंगे, तो भाई आपके जो फॉर्म है भरने स्टार्ट हो जाएंगे वो 25 जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे, यानी आपकी कल की डेट से, ठीक है। तो ओपनिंग फॉर्म ये हो जाएंगे और क्लोज जो रहे, रहेगी डेट, यानी आपके फॉर्म क्लोजिंग डेट जो रहेगी वो रहेगी 14 अगस्त। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कल से आपके फॉर्म फिल होने स्टार्ट हो रहे हैं, तो जिन भी बच्चों का, जिन भी बच्चों को अपना देना है तो वो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। तो HPSC की तरफ से अच्छी खासी वैकेंसी निकली है। सबसे पहली बार देखो, आप सभी को दिख भी रही होंगी, ये डिफरेंट टाइप ऑफ सब्जेक्ट्स की वैकेंसी है, जिसमें biology, chemistry, commerce, English, economics, fine arts और हमारी Geography की भी वैकेंसी आई है भाई, हिंदी, हिस्ट्री, होम साइंस। उसके अलावा आपकी मैं एक बार बता देती हूँ कौन कौन सी वैकेंसी, उसके बाद हम डिटेल से Geography के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो home science, math, music, physical education, physics, political science, psychology, Sanskrit, sociology, Urdu, Punjabi. तो टोटली आपकी कितनी वैकेंसी है भाई? टोटल अगर हम बात करें तो ये है 3069 वैकेंसी है जो कि HPSC की ओर से आई हुई है। अब यहाँ पर देखो, सबसे पहले हमें अपनी Geography के बारे में मैं आपको यहाँ पर डिटेल में बताने जा रही हूँ। तो Geography की पूरे रेस्ट ऑफ हरियाणा की बात करें, रेस्ट ऑफ हरियाणा और मेवात की अलग अलग वैकेंसी है भाई। मेवात में आपकी 9 वैकेंसी हैं, ठीक है। मेवात में अगर हम वैकेंसी फिल करते हैं ना तो आपकी जॉब मेवात में ही लगती है। और रेस्ट ऑफ हरियाणा का मीनिंग ये होता है कि मेवात के अलावा आपकी अदर डिस्ट्रिक्ट्स में फिर क्या लगेगी, अदर डिस्ट्रिक्ट्स में आपकी जॉब लग जाएगी। तो यहाँ पर जो रेस्ट ऑफ हरियाणा की बात करें तो 116 पोस्टेज है भाई आपकी, ठीक है। तो Geography सब्जेक्ट की 116 है पोस्ट है, 116 पोस्ट है। और इसमें भी आपकी मैं आपको बता दूँ एक बार ध्यान से देखो, जो आपका जनरल है, जनरल में भाई आपकी जाएंगी 64 पोस्ट, तो 64 पोस्ट आपकी जनरल की हैं, एससी की 23 है, बीसीए में 11 है और बीसीबी में 6 पोस्ट हैं, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की रखी गई है 12, और इनमें भी हमारी आगे आती हैं फीमेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। अब फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो आपकी ज्योग्राफी की जो फीमेल कैंडिडेट की पोस्ट रहेंगी भाई, वो आपकी जनरल की ट्वेंटी वन, एट आपकी एससी की, बी सी ए, ए की फोर और दो पोस्ट रहेगी बी सी बी की, ठीक है। और मेल कैंडिडेट और ये फीमेल कैंडिडेट के लिए है स्पेशल रिजर्वेशन, और ये आपके आगे आ जाता है general S C B C A और बी सी बी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपके अलग अलग कास्ट वाइज हैं। जैसे अगर हम बात करें रेस्ट ऑफ हरियाणा में, आपके ई ये जनरल में आ जाएंगी ज्योग्राफी में वन मिनट थ्री पोस्ट, ठीक है। एससी फिर आपकी एससी की आ जाएगी वन पोस्ट, और उसी तरीके से आपकी बीसीए की भी वन है और बीसीबी की इसमें नहीं है, ठीक है। तो ये अलग अलग आपका कैटेगरी है, कैटेगरी दी हुई है, ज़्यादा कुछ इसमें वो है नहीं। बाकी आप टोटल ऑफ कॉस्ट आपकी काफ़ी अच्छी आई है ज्योग्राफी की, और I think हमें अब मेहनत करनी चाहिए, थोड़ी सी मेहनत से ही आप सफल हो सकते हो। ये बढ़िया टाइम है आपका, पीक टाइम है। इतने सालों से जो आप पढ़ते आ रहे हो उन सबको अब प्रूव करके दिखाना है आप सभी को, है ना। तो भाई यहाँ पे बहुत सारे टर्म एंड कंडीशंस हैं, बाकी ज़्यादा तो कुछ नहीं है भाई। वही है कि आपके पास फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके एमए में, ठीक है। जैसे आपकी पीजीटी Geography में मैं दिखा देती हूँ, हाँ जी ये देखिए, जो term and condition fifty percent marks होनी चाहिए और बीएड होनी चाहिए रिकॉग्नाइज किसी यूनिवर्सिटी से, तो जो भी आपकी बढ़िया यूनिवर्सिटी से आपकी बीएड होनी चाहिए, और एमए Geography एटलीस्ट आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स तो ज़रूर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखोगे। उसके अलावा इसमें आगे देखो पे स्केल काफ़ी अच्छा दिया हुआ है, तो सैलरी तो आप सबको पता है गवर्नमेंट की अच्छी होती ही होती है। हाँ जी ये रहा, ये है आपका पैटर्न ऑफ एग्ज़ाम कि किस तरीके से आपका एग्ज़ाम का पैटर्न रहने वाला है। तो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा भाई, सबसे पहले जो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा इसमें अब तो यही कहा गया है कि आपका सब्जेक्ट ही आएगा। पहले ये था कि आपके अदर सब्जेक्ट भी आते थे जिसमें आपका टीचिंग एप्टीट्यूड हो गया, आपकी हरियाणा जीके हो गई, ठीक है, और ये भाई आपका और भी अदर सब्जेक्ट्स हो गए, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया। बट अभी ये पूछ डाला गया है कि हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से आएंगे स्क्रीनिंग टेस्ट में, और इसमें टाइम ड्यूरेशन रहेगा आपका टू आवर्स, यानी दो घंटे मिलेंगे आपको। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड ही मार्क्स के रहेंगे, हर क्वेश्चन इक्वल मार्क्स का होगा, ठीक है। एक नंबर का एक क्वेश्चन, हंड्रेड क्वेश्चन है, दो घंटे हैं और हंड्रेड ही मार्क्स हैं। उसके अलावा भैया आपकी एक चीज़ और कि इसमें आपको पांच ऑप्शन दिए हुए मिलेंगे, A B C D E, और इन पांचों ऑप्शन में से चार तो आपको फिल करने ही करने हैं, और अगर पांचवा आप न, कोई क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं करने चाहते तो आपको ई वाला क्वेश्चन, ई वाला जो सर्कल है वो फिल करना होगा। उसके अलावा भैया आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, zero point two five marks ही नेगेटिव मार्किंग भी रहेंगे, यानी हर चार क्वेश्चन गलत होने पर आपका एक नंबर कट जाएगा। और अगर कोई बच्चा पांचों के पांचों यानी A B C D E circle fill नहीं करता है तो उसके टेन परसेंट जो क्वेश्चन है वो भी डिसक्वालीफाइड कर दिए जाएंगे। तो आपको A B C D E में से एक तो फिल करना ही करना है, ठीक है। और one fourth mark will be deducted for each wrong question, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है। बाय लैंग्वेज रहेगा भैया आपका, हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेगा आपका ज्योग्राफी का, बट जो कुछ है वो आपके ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में होंगे और लैंग्वेज वाले पेपर तो आपके लैंग्वेज में ही होते हैं, you know very that is this statement, ठीक है। हाँ जी, एक चीज़ यहाँ पे ये दी गई है कि आपको मिनिमम 25% मार्क्स तो स्क्रीनिंग टेस्ट में लेने ही है, यानी 100 में से 25 तो आपको पास होने के लिए लेने ही है। बट आपको पता है कि आपको मैक्सिमम जो कट ऑफ जाएगी उसमें हाईएस्ट पहुंचने के लिए आपको काफ़ी अच्छे मार्क्स लेने पड़ेंगे, तो आपको बेस्ट लेवल की अपनी तैयारी रखनी है, मिनिमम 25% मार्क्स लेनी है। अब इसमें जो क्वालिफाई हो जाएंगे उनके लिए दूसरा जो रहेगा वो कौन सा रहेगा, subject unit knowledge test, sorry subject knowledge test. और इसमें क्या होगा, इसमें आपको है ना आपका रिटन एग्जाम होगा, ठीक है, रिटन एग्जाम होगा, सब्जेक्टिव रहेगा ये पूरा, तीन घंटे मिलेंगे आपको, डेढ़ सौ मार्क्स का रहेगा, टेन टेन नंबर के कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस आएंगे जो आपको अटैम्प्ट करने होंगे, जैसे आपने एमए में किया था सेम वही प्रोसेस रहेगा। और इसमें भी बाई लैंग्वेज रहेगा भैया आपका, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको देखने को मिलेगा। और इसमें जो मिनिमम कट ऑफ रहेगी वो थर्टी फाइव परसेंट आपको मार्क्स लेने ही लेने हैं। उसके अलावा वेटेज कितनी भी जा सकती है, eighty seven point five percent marks तक भी जा सकती हैं। तो ये आपको बढ़िया तरीके की अपनी तैयारी रखनी पड़ेगी। अब इसमें भी जो पास होंगे उनके बाद फिर इंटरव्यू होगा, वाइवा होगा, जिसमें twelve point five percent marks आपके इंटरव्यू के रखे गए हैं, ठीक है। और आपकी नॉलेज टेस्ट होगी भाई, आपका इंटरव्यू होगा, आप सबको पता है, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस होंगे, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट से रिलेटेड होंगे, जो भी कुछ है। ये पे स्केल है भाई, आपका पे स्केल काफ़ी अच्छा रहने वाला है, forty seven thousand near about से लेकर one lakh fifty one thousand के बीच रहेगा, टाइम टू टाइम ये आपका होता रहेगा, ठीक है। तो ये तो आपकी सर्विस ऑफ टेस्ट है। तो मैंने आपको एग्ज़ाम का पैटर्न बता दिया है और आपको पे स्केल बता दिया है, ठीक है। आपकी एज फोर्टी ये है भाई आपके फॉर्म की फ़ीस, जो कि आपकी ई डब्ल्यू एस के लिए तो रहेगी टू हंड्रेड फिफ्टी, बाकी सबके लिए one thousand. Female for male and female candidate जो कि बी सी बी के रहेंगे, बी सी ए के, एस सी के, ई डब्ल्यू एस के, इन सब के लिए रहेगी टू फिफ्टी, ठीक है। तो टू फिफ्टी फीस रहने वाली है। मैक्सिमम जनरल वालों के लिए वन थाउजेंड है बस। और भाई जो डिसेबिलिटीज़ वाले जो कैंडिडेट है उनके लिए कोई फ़ीस नहीं है, फ्री है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है, एक चीज़ आपको और बतानी थी मुझे, हम्म, अभी आगे बढ़ते हैं। आपको काफ़ी ज़्यादा, हाँ जी, ये आ गया हमारा सिलेबस। उसके बाद हमारा सिलेबस स्टार्ट हो जाता है और इसमें हमारा जो ज्योग्राफी का सिलेबस है हम वो देखेंगे। मैं आपको डिटेल से बता दूंगी सिलेबस, ठीक है। मैंने ये बोर्ड पे इसलिए ही नहीं कराया ताकि मैं आपको आपके साथ ये पीडीएफ अच्छी तरीके से शेयर कर सकूं और इस पीडीएफ से आपको बहुत सारी चीज़ें क्लेरिफाई हो जाएगी, क्योंकि काफ़ी बच्चे हैं जो मुझसे पूछ रहे थे कि मैम सिलेबस क्या रहेगा। तो ये है भाई सिलेबस जो कि HPSC ने दिया है स्पेशल।
Geography का सिलेबस। तो इसमें देखो geography as a discipline topic one ये डाला गया है, टॉपिक का नाम है। और इसमें आपको एंशियंट, मेडिवल और मॉडर्न जो पीरियड की जितनी भी ज्योग्राफी है, जिसमें आपको थॉट ज्योग्राफी अगर हम ये कहें तो कंप्लीट थॉट ज्योग्राफी है भाई आपकी। Varenius, Kant, Humboldt, Ritter, Richthofen, Darwin, Vidal de la Blache, Ratzel और इंडियन जो ज्योग्राफर है उन सब के बारे में आपको डिटेल से स्टडी करना है। तो आप ये कह सकते हो कि इस पहले टॉपिक में आपकी थॉट ऑफ यानी थॉट ज्योग्राफी कंप्लीट है, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट आ जाता है आपका, ये सारे टॉपिक आपके इसी से रिलेटेड है ऊपर वाले से। इसमें पोस्ट सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद इन्वायरमेंटलिज्म, एरियल डिफरेंटिएशंस, ठीक है, बिहेवियर, बिहेवियर और उसके अलावा आपकी ह्यूमनिस्टिक ज्योग्राफी, मार्क्स, मतलब ये अलग अलग वही है आपके कार्ल मार्क्स की ज्योग्राफी, ह्यूमनिस्टिक मानव भूगोल आ गया हो गया आपका, ज्योग्राफी ऑफ इंडिया हो गया, इंडियन ज्योग्राफी के डेवलपमेंट की इससे रिलेटेड थ्योरीज हो गई, क्रिटिकल सोशल थ्योरी हो गई, तो ये सारी चीज़ें आपकी आएंगी, ठीक है। अब आपका origin and evolution of earth, यानी आपकी यहाँ से स्टार्ट हो जाती है भाई आपकी जियोमॉर्फोलॉजी। जियोमॉर्फोलॉजी है आपकी टॉपिक नंबर टू, पूरी जियोमॉर्फोलॉजी है, जिसमें आपकी मोशंस ऑफ अर्थ आ जाएगा, रोटेशन, रिवोल्यूशन, डे और नाइट, दिन और रात कैसे बनते हैं, सीजन्स कैसे बनते हैं, लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड हो गया, फाइंडिंग टाइम यानी टाइम कैसे कैलकुलेट करते हो, फिर अर्थ इंटीरियर यानी ओरिजिन ऑफ कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट कैसे बने, वैगनार की थ्योरी है, continental drifter theory, plate tectonic आपकी थ्योरीज है, प्लेट अर्थक्वेक आ गया, वैल्केनो आ गया, फोल्डिंग और फ्लोटिंग आ गई, तो ये सारी चीज़ें होंगी। फिर ओरिजिन ऑफ the earth जिसमें आपकी नेबुला थ्योरी है, ठीक है, बिग बैंग थ्योरी है, evolution of continent, sorry continent और एटमॉस्फेयर और ओशियंस, इनके बारे में भी अपने डिटेल में पढ़ना है। तो ओवरऑल आपकी जियोमॉर्फोलॉजी है ये, ठीक है, introduction of the solar system भी रह गया, ये भी रहेगा। तो ओवरऑल आपकी जियोमॉर्फोलॉजी है ये, ठीक है। नेक्स्ट आती है interior of the earth and distribution of ocean and continent. इसमें जो आपका आएगा earth interior, constitutions of earth interior, origin of conti, simple है भाई, आपके महाद्वीप कैसे बनते हैं, महासागर कैसे बनते हैं, महासागर बेसिन, वैगनर की theory, continental plate tectonic plate कैसे मूवमेंट करती है, इंटरेक्शन कैसे होता है, वोल्केनिज्म यानी ज्वालामुखी और उसके साथ आपके भूकंप से रिलेटेड सारी चीज़ें आपकी इसमें आ जाएंगी इंटीरियर ऑफ the earth में। नेक्स्ट आता है लैंडफॉर्म, ये भी आपका जियोमॉर्फोलॉजी का ही पार्ट है, टॉपिक थ्री भी, और टॉपिक फोर भी आपका लैंड फॉर्म्स जियोमॉर्फोलॉजी का ही पार्ट है, जिसमें आपकी मिनरल्स आ जाएंगी, चट्टानें, खनिज, और आपकी जो रॉक्स वाला टॉपिक कंप्लीट आ जाएगा, रॉक्स सर्कल की साइकिल क्या होता है, मिनरल जियोमॉर्फोलॉजिक प्रोसेस ऑफ डेनुडेशंस और एंडोजेनेटिक और एक्सोजेनेटिक प्रोसेस, ये आपके बल आ जाएंगे, ठीक है। Mass wasting, landslide, works of river, ये आपके देखो सारे के सारे वर्क्स आ जाएंगे, नदियों के कार्य, हिम नदियों के कार्य, विंड, सी, वेव, समुद्री तरंगों के कार्य, पवनों के कार्य, प्रोसेस ऑफ सॉइल फॉर्मेशन यानी जो हमारी मिट्टी है वो कैसे बनती है, तो ये सारा आपका जियोमॉर्फोलॉजी का ही पार्ट है। नेक्स्ट हमारे टॉपिक में हमारी जो स्टार्ट होने जा रही है वो है भाई आपकी क्लाइमेटोलॉजी आ जाएगी यहाँ पे।
एटमॉस्फेयर कंपोजिशन, स्ट्रक्चर किस तरीके से बनता है, इंसोलेशन क्या होता है, टेम्परेचर क्या होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, winds, atmospheric moisture, cyclone, classification of climate, Koppen का भी और थॉर्नवेट का दोनों को आएगा, ग्लोबल क्लाइमेटिक चेंजेस, कॉजेज और इफेक्ट, ये सारी चीज़ें आपकी आएंगी। Topic six water and ocean, इसमें आ जाएगा जियोमॉर्फोलॉजी ऑफ ओशियन फ्लोर, ठीक है, यानी आपको ओशियन फ्लोर यानी समुद्र के बारे में डिटेल में पढ़ना है। समुद्र में कौन कौन सी आपकी सब मेरीन रिलीफ, यानी आप जो कटक, कटक पढ़ते हो, रिज पढ़ते हो, अटलांटिक, पैसिफिक और इंडियन ओशन, ये सारी आ जाएंगी। उसके अलावा अलावा आपकी सैलिनिटी और टेम्परेचर भी आ जाएगा। तो टॉपिक फाइव हमारा क्लाइमेटोलॉजी से रिलेटेड था। टॉपिक सिक्स में आपकी, टॉपिक सिक्स में आपकी ओशनोलॉजी आ जाएगी। तो क्या आएगी? ओशनोलॉजी। नेक्स्ट टॉपिक आता है movement of ocean water. Movement of ocean water में आपका भाई current, tide, wave, marine deposit और कोरल रीफ, ये भी आपका ओशनोलॉजी है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर देखो हमने जियोमॉर्फोलॉजी आपकी कंप्लीट आई हुई है, जो नेट लेवल की जियोमॉर्फोलॉजी है ना वो बिल्कुल कंप्लीट आपको जियोमॉर्फोलॉजी का एक एक टॉपिक पढ़ना है। क्लाइमेटोलॉजी भी आपकी कंप्लीट है भाई, ठीक है। ओशनोलॉजी की भी आपकी पूरी की पूरी कंप्लीट दी हुई है, बाकी के बचे हुए ओशनोलॉजी के टॉपिक ये रहे, जिसमें आपकी इन्वायरमेंटल ज्योग्राफी आ जाती है, लैंडस्केप, इकोसिस्टम आ जाता है, पूरा का पूरा इकोसिस्टम आएगा, बायोस्फीयर आएगा, इंटरैक्टिव और dynamic relationship, human impact of biochemical cycle. तो ये आपकी पूरी ओशनोलॉजी हम कह सकते हैं कि पूरी की पूरी ओशनोलॉजी। तो ज्योग्राफी के तीन ब्रांच बिल्कुल कंप्लीट आ गई है, जियोमॉर्फोलॉजी आ गई है, आपकी क्लाइमेटोलॉजी आ गई है, ओशनोलॉजी आ गई है, और हाँ थॉट ज्योग्राफी भी आ गई है। तो चारों ब्रांच आपको कंप्लीट और डिटेल में एक एक टॉपिक पढ़ना है। नेक्स्ट आ जाता है आपका Geography ऑफ इंडिया। अब आएगी भाई Geography ऑफ इंडिया, जिसमें आपको Geography की लोकेशन, एक्सटेंट, शेप, साइज सब कुछ डिटेल में पढ़ना है। फिर इंडिया की भाई जो भी फिजियोग्राफी है, ड्रेनेज है, ये भी आपको डिटेल में पढ़ना है। ड्रेनेज सिस्टम यानी नदी तंत्र और इनका इवोल्यूशन, फिजियोग्राफिक आपके जो भी डिविजन्स है, स्ट्रक्चर है इंडिया का, सब कुछ डिटेल में है। फिर इंडिया की क्लाइमेट भी डिटेल में पढ़नी है, वनस्पति यानी वेजिटेशन भी और सॉइल भी, ये भी हमारा। और कोपेन थोनवेट दोनों का आपको क्लाइमेट ऑफ इंडिया भी पढ़ना है, क्लासिफिकेशन भी, इंडिया में कौन कौन से सीजन्स हैं, ठीक है, मानसून किस तरीके से आता है, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में पढ़नी है। नेक्स्ट आता है सॉइल। सॉइल भी टॉपिक आपका डिटेल में है, इंडिया के अंदर कौन कौन सी सॉइल है, किस तरीके से सॉइल प्रॉब्लम क्या है, आई सी आई सी ए आर का सॉइल डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको पढ़ना है। नेक्स्ट वेजिटेशन यानी वनस्पति कितने टाइप की पाई जाती है और कहाँ कहाँ पाई जाती है और किस तरीके से उनका कंजर्वेशन होगा, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। वाइल्ड लाइफ यानी वन्य जीव अभ्यारण्य आपके नेशनल पार्क आ जाएंगे इसमें, वो सारा आपको इसमें पढ़ना है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आ जाएंगी। नेक्स्ट टॉपिक आता है नेचुरल हजार्ड्स एंड डिजास्टर। इसमें आपको जो भी प्राकृतिक आपदाएं हैं उनके बारे में डिटेल से पढ़ना है। इंडिया के अंदर अर्थक्वेक हो गया, लैंडस्लाइड हो गया, आपके वोल्केनो हो गई, ठीक है, साइक्लोन हो गया, सूखा हो गया, थोट हो गया, फ्लड्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें आपको इंडिया के अंदर डिटेल में पढ़नी है और किस तरीके की आपकी कौन कौन सी योजनाएं आई हैं वो भी सारा पढ़ना है।
टॉपिक ट्वेल्व में आता है आपका पीपल वर्ल्ड एंड इंडिया। वैसे तो ये जो टॉपिक दिए हैं ना, ये ज्योग्राफी ऑफ इंडिया के, ये पूरी आपकी इलेवंथ और ट्वेल्थ की ज्योग्राफी है भाई, ठीक है, ट्वेल्थ की ज्योग्राफी है ये आपकी, एनसीईआरटी के टॉपिक है ये सारे। Trends and patterns of population growth, determinants और pattern of population distribution, density of population, demographic transition, human migration, pattern of human development, यानी मोटा मोटा आपकी पॉपुलेशन Geography के टॉपिक है ये, ठीक है, वर्ल्ड में भी और इंडिया में भी दोनों में पढ़ने हैं, यानी आप पॉपुलेशन Geography के आपकी ब्रांच यहाँ पे कंप्लीट हो गई, ठीक है। नेक्स्ट आता है ह्यूमन एक्टिविटीज़, वर्ल्ड के अंदर भी और इंडिया के अंदर दोनों में पढ़नी है। हंटिंग, गैदरिंग, हर्डिंग, नोमैडिक और कमर्शियल फिशिंग, माइनिंग, एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर प्रैक्टिस, यानी डिफरेंट टाइप ऑफ एग्रीकल्चर जो भी होती है स्कीम्स, और सम मेजर क्रॉप्स, यानी आपको विभिन्न प्रकार की जो क्रॉप्स हैं, गेहूँ है, चावल है, बाजरा, इन सब के बारे में भी डिटेल में पढ़ना है, वर्ल्ड के अंदर भी और इंडिया के अंदर भी। तो भाई ये आपकी हो गई इकोनॉमिक Geography. इंडिया के अंदर तो अलग से पढ़ोगे और इकोनॉमिक Geography की जो आपकी ब्रांच है वो आपकी ह्यूमन एक्टिविटीज़ में कंप्लीट हो गई, ठीक है। ये प्राइमरी था। सेकेंडरी सेक्टर में आपको इंडस्ट्रीज पढ़नी है, classification, theory of locationalisation, major industries आपको पढ़नी है और आपको वर्ल्ड के अंदर उनका कंपैरिजन भी करना है। टेरिटरी में आपको सारी सर्विसेज पढ़नी है, क्वाटरनरी में आपको क्वानरी एक्टिविटीज़ पढ़नी है। फिर प्लानिंग इन इंडिया, यानी टारगेट एरिया प्लानिंग, इंडिया में सस्टेनेबल डेवलपमेंट किस तरीके से हुआ और जो भी प्लानिंग चली इंडिया में वो सारी आपको डिटेल में पढ़नी है, ठीक है। तो ये आपकी देखो ये जो ब्रांच है ना, टॉपिक जो थर्टीन है, ये आपका इकोनॉमिक जो Geography है उसको कंप्लीट करता है, तो और जो टॉपिक ट्वेल्व है ये आपकी पॉपुलेशन Geography ब्रांच को कंप्लीट करता है। नेक्स्ट आता है टॉपिक फोर्टीन। टॉपिक फोर्टीन में भाई आपका ट्रांसपोर्ट और communication and trade world and India, ये टॉपिक आता है। अब ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, इसमें आपको ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड हर चीज़ के बारे में डिटेल में वर्ल्ड और इंडिया दोनों में पढ़ना है, ठीक है। आपके रोड हो गए, railway, waterway, airway, oil, gas pipeline, ठीक है, आपकी इलेक्ट्रिक ग्रिड हो गई, communication networking, radio, television, satellite, internet, इन सब के बारे में आपको डिटेल से पढ़ना है। फिर आपका आता है इंटरनेशनल ट्रेड। इंटरनेशनल ट्रेड में आपको बेसिक और कंपोनेंट, ट्रेड बैलेंस किस तरीके से होता है, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन सी है वर्ल्ड में भी, और changing pattern of India foreign trade, sea route आपको पढ़ने हैं इन लैंड वाटरवे में भी और सी पोर्ट्स में भी और हंटिंग लैंड में भी, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका ह्यूमन सेटलमेंट। ह्यूमन सेटलमेंट में आपको वर्ल्ड और इंडिया दोनों के अंदर ह्यूमन सेटलमेंट पढ़ना है भाई, इंडिया के अंदर किस तरीके से और वर्ल्ड में कैसा है, ठीक है। तो ये जो ह्यूमन सेटलमेंट है, देखो अब ट्रांसपोर्ट जो कम्युनिकेशन है इसमें आपका कुछ टॉपिक आपके इकोनॉमिक Geography में चले गए और कुछ आपके अलग में चले गए। अब ह्यूमन सेटलमेंट में आपको पूरा ह्यूमन सेटलमेंट डिटेल से पढ़ना है। मॉर्फोलॉजी ऑफ सिटीज़ हो गया, अर्बन सेटलमेंट हो गया, रूरल सेटलमेंट हो गया, किस तरीके से ओरिजिन होता है, कौन से टाइप होते हैं, कौन से पैटर्न पाए जाते हैं। फिर जो टाउन्स है, शहर हैं, उनका ओरिजिन कैसे होता है, ग्रोथ कैसे होती है, problem of problem of organ urbanization of the world, urbanization in India, urban slums and squatters. तो ये हर तरीके से आपको शहरी जनसंख्या, सॉरी शहरी जो पैटर्न है हमारा, जो ग्रामीण पैटर्न है, किस कौन से प्रकार है, किस तरीके से ही सारा कुछ पढ़ना है।
और जो सिटीज़ है, शहर है, वो कितने टाइप के हैं, मेगा सिटीज़ कौन सी होती हैं, प्रॉब्लम क्या है ह्यूमन सेटलमेंट के अंदर, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में पढ़नी है। और इसके बाद हमारा लास्ट टॉपिक आता है भाई, हाँ जी इधर चला गया, हाँ जी। अब इसके बाद हमारा जो लास्ट टॉपिक आता है टॉपिक सिक्सटीन। टॉपिक सिक्सटीन में आपको जियो geographical perspective on selected issues and problem, जो ये आपकी हमारी जो प्रॉब्लम होती है इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन से रिलेटेड, लैंड हो गया, वाटर, एयर, नॉइस पॉल्यूशन, इन सबसे रिलेटेड हमको सारी प्रॉब्लम पढ़नी है। ग्लोबल वार्मिंग में पढ़नी है, कौन कौन से हमारे आज तक सम्मेलन हुए हैं, ठीक है, आपके कॉन्फ्रेंसेस हुए हैं, वो भी सारे आपको पढ़ने हैं। पॉवर्टी से रिलेटेड और फूड सिक्योरिटी भी इसमें डाला हुआ है। तो देखो भाई ओवरऑल अगर मैं बात करूँ ना, तो आपका जो पीजी, ये जो पूरा सिलेबस है, ठीक है, ये जो पूरा सिलेबस है जो कि एचपीएससी की ओर से डाला गया है, इसने नेट लेवल का ही सिलेबस डाला है, ठीक है, नेट लेवल का सिलेबस डाला है, यानी आपको कंप्लीट ज्योग्राफी पढ़नी है और कंप्लीट ज्योग्राफी पढ़नी है, आपको कोई भी टॉपिक स्किप नहीं करना है। बट अगर हम पूरा वो देखते हैं तो इन्होंने प्रैक्टिकल ज्योग्राफी को नहीं डाला है। आपने देखा होगा प्रैक्टिकल ज्योग्राफी के आपको टॉपिक देखने को नहीं मिले, ठीक है। तो मैप हो गया, मैं, ये चीज़ें इन्होंने नहीं डाली हैं, बाकी इन्होंने पूरी ज्योग्राफी दी है। प्रैक्टिकल ज्योग्राफी के टॉपिक नहीं है भाई, तो आपकी एक ही ब्रांच स्किप होती है प्रैक्टिकल ज्योग्राफी, वरना आपको देखो कौन कौन सी ब्रांच जियोमॉर्फोलॉजी कंप्लीट करनी है, क्लाइमेटोलॉजी कंप्लीट करनी है आपको भाई, तीसरे नंबर पर आपकी ओशनोलॉजी कंप्लीट करनी है, थॉट ज्योग्राफी आपको कंप्लीट करनी है, ज्योग्राफी ऑफ इंडिया आपको कंप्लीट करनी है, इकोनॉमिक ज्योग्राफी आपको कंप्लीट करनी है, ठीक है। उसके अलावा भाई आपकी जो पॉलिटिकल ज्योग्राफी है वो भी आपको कंप्लीट पढ़नी है, ठीक है, आपकी पॉपुलेशन ज्योग्राफी है वो भी आपको कंप्लीट पढ़नी है। तो ये सारी ब्रांचेस आपकी पूरी कंप्लीट और डिटेल में आपको करनी है। तो नेट लेवल का सिलेबस है, आपको कोई भी टॉपिक स्किप नहीं करना है। साथ ही साथ आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी भी पढ़नी है। और हाँ, वैसे तो अभी हमारी बात चल रही है कि अब जब भी अचीवर्स अकेडमी ऐप पर जिन भी बच्चों को भाई कोर्स चाहिए तो अचीवर्स अकेडमी ऐप पर आपका हमारा लाइव कोर्स हम लाने की सोच रहे हैं एचपीएससी का, जो कि आपके टाइम पे पूरी आपको एक एक टॉपिक डिटेल में कराएगा, लाइव कोर्स रहेगा ये, ठीक है। क्योंकि रिकॉर्डेड पे तो जिन बच्चों को रिकॉर्डेड लेना है ना, ये लाइव हम क्यों रख रहे हैं, क्योंकि रिकॉर्डेड का तो हमारा बैच ऑलरेडी अवेलेबल है। तो रिकॉर्डेड वाले बच्चे जो रिकॉर्डेड लेना चाहते हैं तो वो नेट ज्योग्राफी वाला कोर्स परचेज कर सकते हैं। जिनको H P H P S C screening की तैयारी करनी है तो वो नेट ज्योग्राफी वाला कोर्स ले सकते हैं, क्योंकि नेट ज्योग्राफी वाले कोर्स में ये सारे टॉपिक ऑलरेडी अवेलेबल है, थॉट ज्योग्राफी भी वहाँ पर डिटेल में है, ठीक है। और जिनको रिकॉर्डेड लेना है और जो भाई लाइव करना चाहते हैं, लाइव पढ़ना चाहते हैं, तो वो थोड़ा वेट करें, लाइव क्लासेस जल्द ही आपके सामने आने वाली है, तो मैंने आपको बता दिया है, नेट Geography कोर्स के साथ जा सकते हैं जो बच्चे अपने अभी से तैयारी स्टार्ट करना चाहते हैं, ठीक है। तो रिकॉर्डेड मोड पे पूरा कोर्स रहेगा और बढ़िया तरीके की तैयारी होगी और हम उसमें भी आपके साथ जुड़े रहेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये था भाई आपकी HPSC का पूरा का पूरा पैटर्न, Exam Pattern क्या रहेगा, क्या किस तरीके से सिलेबस है, कब आपके फॉर्म निकलेंगे, कब क्लोजिंग डेट है, मैंने इस वीडियो में आपके साथ सब कुछ शेयर किया है। इस वीडियो को आप मैक्सिमम, मैक्सिमम आगे स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना, क्योंकि काफ़ी अच्छा है। पीक टाइम आप ये कह सकते हो, आपने इतने सालों से जो कुछ पढ़ा है अब उस सब पर आपको मेहनत करनी है, ठीक है। मेहनत करके ही भाई देखो, बिना मेहनत के तो फल मिलता नहीं है, मेहनत करोगे तो आपको फल ज़रूर मिलेगा। और मैक्सिमम लाइक शेयर करना वीडियो को, और मैक्सिमम शेयर करना ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स के पास पहुंच जाए। और भाई मैं आपको पहले ही बता दूं, कई बच्चे मुझे कमेंट में पूछ रहे हैं कि मैम यूट्यूब चैनल पर आपको आपकी इससे रिलेटेड, अ, जो वीडियोस है वो मिल जाएगी, नहीं मिलेगी भाई, मैं आपको पहले बता देती हूँ। अगर फिर भी हम कहें तो Geography of India की बहुत सारी क्लासेज हैं, बट ये HPSC Screening level है, यूट्यूब पर तो बहुत ही ऊपर से पढ़ाया गया है, इतना ज़्यादा डिटेल में आपको चीज़ें नहीं मिलेगी वहाँ। टॉपिक तो वहाँ है, Geography of India के काफ़ी ज़्यादा टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे, बट जो ये टॉपिक है ना Geography of India के, ये काफ़ी ऊपर से हैं और अब आपको चीज़ें पढ़नी है डिटेल में। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं आपको अंधेरे में रखूँ। आप कोई बच्चा अगर यूट्यूब से तैयारी कर रहा है तो करे, बट भाई काफ़ी डिटेल में चीज़ें आने वाली है, तो आपको उस सब के लिए अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day, okay bye bye, see you.